नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि breaze l tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, breaze l tablet को कैसे लेना चाहिए और breaze l tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि breaze l tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। Breaze l tablet का उपयोग अस्थमा होने पर, सामान्य जुकाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए breaze l tablet का उपयोग किया जाता है। एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आंख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदि लक्षणों से राहत पाने के लिए breaze l tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर, त्वचा पर एलर्जी होने पर, त्वचा पर रैशेस और त्वचा पर खुजली होने पर भी डॉक्टर breaze l tablet को लेने की सलाह दे सकता है। ब्रीज एल एक ब्रांड नेम है। Breaze l tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। Breaze l tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन levocetirizine और मॉन्टेलुकास्ट होता है। Levocetirizine एंटीहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है जिसका उपयोग सामान्य जुकाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है और मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की वजह से होने वाले लक्षणों जैसे सांस फूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदि लक्षणों को नियंत्रण करने व रोकने में मदद करती है। side effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में breaze l tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में breaze l tablet की वजह से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, नींद अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना और उल्टी आने का मन होना आदि side effects breaze L tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि breaze l tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। Breaze l tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर डॉक्टर 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को breaze l tablet को दिन में एक बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि breaze l tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। Breaze l tablet के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और breaze l tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि breaze l tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद आ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को breaze l tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे लिवोसेट्रिजीन या मॉन्टेलुकास्ट आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को breaze l tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि breaze l tablet प्रेग्नेंट महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए केवल ज्यादा जरूरत पड़ने पर ही डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं को breaze l tablet को लेने की सलाह देते हैं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए breaze l tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि स्तनपान करा रही महिलाओं में breaze l tablet मां के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका breaze l tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।